हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Online Classes 2.0 में और मैं अभिनिका। आज हमारा टॉपिक है चीन के कृत्रिम सूर्य के बारे में। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर भी करें। तो हम स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक चीन का कृत्रिम सूर्य। चीन ने तकनीक के मामले में नित नए मुकाम हासिल किए हैं, जैसे कि हम देख रहे हैं। तकनीक के मामले ने चीन ने अमेरिका, रूस और जापान जैसे विकसित देशों को भी पछाड़ दिया है। चीन के वैज्ञानिकों ने कृत्रिम सूरज परमाणु संलयन रिएक्टर को सफलतापूर्वक कर दुनिया में दूसरे सूरज के दावे को सच कर दिखाया है। मजे की बात तो यह है दोस्तों कि ये ऐसा परमाणु फ्यूजन है जो असली सूरज से कई गुना ज़्यादा ऊर्जा देगा। अगर हम इस प्रोजेक्ट की शुरुआत की बात करें तो चीन की कृत्रिम सूरज बनाने की यह कोशिश कई साल पहले शुरू कर दी गई थी, लेकिन इस कृत्रिम सूरज को बनाने की सफलता 2021 में जाके मिली। चीन के वैज्ञानिकों को इस दुनिया के इस मुकाम तक पहुंचा दिया कि जो आज तक अमेरिका, जापान जैसे तकनीकी रूप से उत्पन्न और उन्नत देशों ने भी नहीं पहुंचा पाया है। चीन की मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक चीन ने इस प्रोजेक्ट की शुरुआत वर्ष 2006 में ही कर दी थी। चीन ने इस कृत्रिम सूरज को HL2M साथ ही साथ EAST नाम दिया है। EAST यानी एक्सपेरिमेंटल एडवांस्ड सुपरकंडक्टिंग टोकामक है, जो एक नाभिकीय रिएक्टर है। अब बात करते हैं कि यह बनाया किसने। इसे China नेशनल न्यूक्लियर कॉरपोरेशन के साथ South Western Institute of Physics के वैज्ञानिकों ने मिलकर बनाया है। अगर हम इसके उद्देश्य की बात करें तो इस प्रोजेक्ट का उद्देश्य यह था कि प्रतिकूल मौसम में भी सोलर एनर्जी को बनाया जा सके। कृत्रिम सूरज का प्रकाश असली सूरज की तरह तेज होगा, साथ ही साथ परमाणु फ्यूजन की मदद से तैयार इस सूरज का नियंत्रण भी इसी व्यवस्था के जरिए होगा। अगर अब हम इसमें कुछ विशेष महत्वपूर्ण तथ्यों की बात करें तो चीन ने इस कृत्रिम सूरज EAST ने 101 सेकंड में 216 मिलियन डिग्री फ़ारेनहाइट यानी 120 मिलियन डिग्री सेल्सियस तापमान हासिल करने का एक नया रिकॉर्ड बनाया है। अगले 20 सेकंड में कृत्रिम सूर्य ने 288 मिलियन डिग्री फ़ारेनहाइट का चरम तापमान भी हासिल कर लिया, जो सूर्य के कोर के तापमान से 10 गुना अधिक है। आपको बता दें कि सूर्य कोर का तापमान लगभग 15 मिलियन डिग्री सेल्सियस तक ही पहुंच पाता है।
अगर अब हम बात करें कि इस प्रोजेक्ट में कितनी लागत आई, तो इस प्रोजेक्ट की कुल लागत 22.5 बिलियन डॉलर बताई गई है। दुनिया के कई देश सूरज बनाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन गर्म प्लाज्मा को एक जगह रखना और उसे फ्यूज़न तक उसी हालत में रखना सबसे बड़ी मुश्किल आ रही थी। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you so much.